Hello friends, welcome back on my YouTube channel. तो दोस्तों, ये इस ड्रामा की एक्सप्लेनेशन का पार्ट नंबर टेन है। अगर अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो गाइस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक भी क्या कीजिए। तो लास्ट एपिसोड में हमने देखा था यांगसुन कीते से कहती है कि चले जाओ मेरी नज़रों से दूर। तब कीते उसे रोक करके कहता है कि क्या तुम मेरे ऊपर भरोसा नहीं कर सकती हो? यांगसुन कहती है कि हाथ छोड़ो मेरा। वो उसे थप्पड़ मार के वहां से जाने लगती है, मगर कीते भी उसका पीछा नहीं छोड़ता है और वो उससे कहता है कि क्या तुम मेरे ऊपर विश्वास नहीं कर सकती हो कि आखिर क्यों मैं ऐसा कुछ कर रहा हूँ? यांगसुन कहती है तुम्हारे ऊपर विश्वास तो मैं बिल्कुल नहीं कर सकती, क्योंकि मैंने अपनी आंखों से देखा है कि तुम कितना नीचे गिर सकते हो। कीते उसे बताने जा ही रहा था कि वैन में उसने तोड़ फाड़ क्यों की, मगर वो देख लेता है कि जुनते वहीं छत से नीचे उतर रहा है। तब वो सच बताने की जगह यंगसुन से कहता है क्योंकि तुम इसी लायक थी, कंपनी के आगे तुम वो वैन लगा भी कैसे सकती हो, मैंने तुम्हें वार्न भी किया था। यंगसुन कहती है तुम कभी सुधर नहीं सकते। तभी जुनते नीचे आ जाता है और कीते से कहता है कि भाई तू यहाँ पे क्या कर रहा है, चल तू मेरे साथ मेरे घर में चल। जुनते कीते की ये हालत देख करके मन ही मन खुश हो रहा था और वो यहाँ पे उससे फैक्ट्री में काम देने की बात करने के लिए आया था। जुनते के जाने के बाद कीते यांगसुन के घर वापस लौटने का इंतजार कर रहा था, मगर यांगसुन नहीं आती है। और अगली सुबह यांगसुन ने सॉन्ग के साथ डिसाइड किया था कि वो इस वैन को बेच देगी। इन दोनों को ही कीते के ऊपर गुस्सा आ रही थी। तो दूसरी तरफ कीते वो जुनते के साथ फैक्ट्री पहुंच गया था। अब वो यहाँ आया तो एम्परर के प्रोडक्शन प्रोसेस को देखने के लिए था, लेकिन यहाँ के उसे पता चलता है एम्परर की फैक्ट्री को तो बंद कर दिया गया है और ये एक नया प्रोडक्ट बना रहे हैं। यहाँ पे वो हेड मैनेजर भी चेंज कर दिए हैं जो कीते के टाइम पे थे। ये जान करके कीते को काफी बड़ा सदमा लगता है और जुनते उससे कहता है कहीं तो यहाँ एम्परर की वजह से तो नहीं आया था ना? कीते कहता है कि नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं है। अब जुनते जाते जाते उस नए मैनेजर से कह के जाता है इसके ऊपर अच्छे से नजर रखना। तो दूसरी तरफ मिस मून और चीफ जो ये प्लान कर रहे थे कि किसी तरीके से चीफ जो दोबारा से हेड ऑफिस में ही पहुंच जाएं। इधर कीते पुरानी फैक्ट्री जाता है तो वहां पे उसे पुराने चीफ मैनेजर मिलते हैं जो उसी के ऊपर बरस पड़ते हैं कि उसकी वजह से आज एम्परर बंद हो चुका है। अब कीते उन्हें सच बताने वाला था कि वो यहाँ पे आया ही क्यों है, मगर पीछे से वो नया चालू मैनेजर इन्हें देख रहा था, इसीलिए कीते पूरी बात ही घुमा देता है। खैर आगे कीते यांगसुन को फोन करने का ट्राई कर रहा था, मगर वो उसका फोन उठाती नहीं है। तो दूसरी तरफ मिस मून वो जुनते और नाही को बुला करके उन्हें शादी की परमिशन दे देती हैं, मगर नाही वो तो बिल्कुल भी खुश नहीं लग रही थी और सरप्राइज भी थी कि उसकी मॉम ने अचानक से परमिशन कैसे दे दी। खैर जुनते तो बहुत खुश होता है और मिस मून तब उससे कहते हैं कि क्या वो चीफ जो को दोबारा से हेड ऑफिस ला सकता है। जुनते चीफ जो को हेड ऑफिस लाने की बात मान लेता है। दूसरी तरफ सॉन्ग ने यांगसन के कहने पे उसका फूड ट्रक बेच दिया था। यांगसन का फोन ना लगने पे वो पैसे वो उसके मॉम डैड को दे देता है। तो वहीं दूसरी तरफ कीते ने पुराने चीफ मैनेजर को सब कुछ बता दिया था कि वो यहाँ पे एम्परर को दोबारा से बनाने के लिए आया है। वो कहते हैं कि ये बच्चों का खेल नहीं है, मगर कीते कहता है कि वो ये करके रहेगा और उसे उनका साथ चाहिए। तो वहीं सॉन्ग जब जा करके यांगसुन को बताता है कि उसने पैसे उसके मॉम डैड को दे दिए हैं। यांगसुन कहती है, लो कर दी गड़बड़। वो तुरंत भागती है कि कहीं उसके मॉम डैड पैसे लेकर के भाग ना जाएं, लेकिन होता भी यही है, उसके मॉम डैड पैसों के बदले एक लेटर छोड़ जाते हैं। बहुत दिन हो गए कहीं घूम के नहीं आए हैं, तो हम जरा घूम के आते हैं बेटा। यांगसुन कहती है जब पैसे खत्म होंगे अब दर्शन आपके तभी होंगे। तो दूसरी तरफ जुनते ने चीफ जो को बुला तो लिया था, लेकिन वो जानबूझ करके उन्हें उस टीम का हेड बना देता है जो कि एम्परर प्रोडक्ट को खत्म करने के लिए बनाई गई है। खैर वहीं दूसरी तरफ कीते वो यांगसुन से मिलने के लिए जाता है, मगर यांगसुन गेट बंद कर देती है। कीते उससे कहता है कि कम से कम मेरी बात तो सुनो। यांगसुन कहती है कि चले जाओ यहाँ से। तब कीते गेट बहुत तेज तेज से ठोकने लगता है। तब पीछे से सॉन्ग आकर के कहता है दूसरों को तंग करना बंद कर। वो उसे वैन में लगे हुए आधे पैसे वापस कर देता है और यांगसुन कहती है कि अब से हमारा हिसाब खत्म हुआ, और वो सॉन्ग के साथ चली जाती है। कीते को ये बिल्कुल भी पसंद नहीं आता। तो वहीं आगे चीफ जो ने इन सभी की मीटिंग बुलाई थी। वो इनसे कहते हैं कि मुझे एम्परर की डिस्पोजल टीम का हेड बनाया गया है, लेकिन मैं तुम सभी लोगों को ऑफिशियली इस टीम का पार्ट बनाना चाहता हूँ और हम एम्परर को दोबारा से लाएंगे। ये सब तो हाँ कर देते हैं, मगर यांगसुन मना कर देती है कि वो उस कंपनी के साथ कोई भी रिश्ता अब नहीं रखना चाहती है। बाद में बॉबी उससे पूछती है कि ये सब कुछ उस कीते की वजह से है। यांगसुन कहती है हाँ, अब मैं उसका चेहरा और नहीं देखना चाहती हूँ। बॉबी कहती है साफ तेरे चेहरे पे दिख रहा है कि तू झूठ बोल रही है। बॉबी उससे काम पे आने के लिए कहती है। आगे यांगसुन वो कीते को फोन करके कहती है कि मुझे तुमसे एक सवाल पूछना है। कीते उससे कहता है कि मैं अभी वहाँ पे नहीं आ सकता। यांगसुन कहती है तो मैं भी यहाँ से नहीं जाऊंगी। अचानक से बारिश होने लगती है और कीते यांगसुन से कहता है कि मेरा इंतजार मत करना, मगर यांगसुन भी जिद पे अड़ी थी। यांगसुन का फोन नीचे गिर जाता है। तो वहीं कीते कह रहा था मैं भी तुमसे मिलना चाहता हूँ मगर नहीं आ सकता, लेकिन ये तो यांगसुन ने सुना ही नहीं था क्योंकि उसका फोन खराब हो गया था। खैर थोड़ी देर बाद यांगसुन घर चल जाती है और देखती है कि कीते ने उसके लिए वहाँ अपनी मछलियाँ छोड़ी हैं। तो वहीं कीते वो तो घुटनों के बल बैठा हुआ था ताकि वो पुराने चीफ मैनेजर को उसकी सिंसियरिटी दिखा सके। अब कुछ टाइम बाद कीते वो यांगसुन से मिलने के लिए जाता है। यांगसुन सो रही थी और कीते उसे ब्लैंकेट से कवर कर देता है। अब आगे देखने को मिलता है बारिश में भीगने की वजह से कीते की खुद की तबीयत बिगड़ गई थी और इधर ना ही वो कीते से मिलने के लिए आई थी। तो वो देखती है कि कीते ठंड में कांप रहा है। ना ही आज भी कीते को ही पसंद करती है। वो खुद को नहीं रोक पाती है उसकी केयर करने से। तो वहीं यांगसुन की जब आंख खुलती है तो वो देखती है कि कीते की फिश अभी भी उसके पास है। यांगसुन आज पहले से बेहतर लग रही थी। वो कीते को मैसेज करती है, सुनो पड़ोसी, मैं तुम्हारी मछलियाँ वापस करने के लिए आ रही हूँ। कीते की नींद इस मैसेज की वजह से खुल जाती है। उसे लगता है कि यांगसुन आई है, मगर ये तो ना ही थी। वो ना ही से कुछ भी नहीं कहता है और शांत रहता है। इतने में ही यांगसुन उसकी मछलियाँ लौटाने के लिए आ गई थी। जब वो इन्हें साथ में देखती है तो कहती है मुझे नहीं पता था कि तुम लोग यहाँ साथ में हो। वो वहाँ से वापस लौट जाती है। यांगसुन ने डिसाइड किया था कि वो एम्परर की डिस्पोजल टीम का पार्ट बनेगी। दूसरी तरफ ये सभी लोग ऑफिस पहुंच जाते हैं और यांगसुन के ही आने का इंतजार कर रहे थे।
इतने में ही वहाँ पे जुनते पहुंच जाता है और इन सब लोगों से कहता है कि एक महीने के अंदर एम्परर का नामो निशान मिट जाना चाहिए। इतने में ही वहाँ पे यांगसुन पहुंच जाती है और जुनते कहता है क्या तुम भी इस टीम का पार्ट हो? यांगसुन हाँ बोलती है। तो अब एक तरफ चीफ जो और उनकी टीम एम्परर को बचाने में लग गई थी, तो दूसरी तरफ कीते भी चोरी छुपे फर्स्ट फैक्ट्री में ही घुस जाता है और उसे अंदर जाते वक्त इस नए मैनेजर ने ही देख लिया था, जो कि जुनते को इन्फॉर्म कर देता है। तो वहीं कीते यहाँ कुछ मशीन की पिक्चर्स क्लिक कर रहा था, तो जुनते भी यहाँ पे पहुंच गया था और ये चालू नया मैनेजर उसे सब कुछ बता रहा था। तो वहीं यांगसुन भी यहाँ पे इंस्पेक्शन के लिए आई थी और जब वो फैक्ट्री में जाती है तो वो और कीते एक दूसरे को यहाँ देख करके हैरान होते हैं। इससे कीते का कैमरा भी नीचे गिर जाता है। दोनों ही कैमरा साथ में उठाने के लिए जाते हैं। इतने में पीछे से जुनते आ जाता है और वो कहता है तुम दोनों के डेट करने के लिए ये जगह कुछ ठीक नहीं है। ये लोग कुछ बोले उससे पहले ही जुनते कीते के हाथ से कैमरा छीन करके फोटोज देख लेता है कि उसने इन मशीन पार्ट्स की फोटो ली है। फिर वो पूछता है कि आखिर ये कैमरा किसका है। कीते तो ऑलमोस्ट पकड़ा ही गया था, मगर पीछे से ही पुराने चीफ मैनेजर आकर के कहते हैं कि वो कैमरा मेरा है। अब इसके बाद वो और कीते पूरी बात कीते की फेवर में घुमा देते हैं कि कीते उन्हें ही पकड़ने के लिए आया था और ये बैग और कैमरा सारा सामान उन्हीं का है। फिर जुनते यांगसुन से पूछता है कि तुम यहाँ क्या कर रही हो? यांगसुन कहती है कि मैं तो यहाँ एम्परर डिस्पोजल टीम की वजह से आई हूँ। जुनते को तो अभी भी इनकी बातों के ऊपर विश्वास नहीं हुआ था, तो अब तो वो इस पूरी फैक्ट्री को कम्प्लीटली सील करने के ऑर्डर दे देता है। अब यहाँ से बाहर जाते वक्त यांगसुन का बैग उसके हाथ में लग जाता है और यांगसुन के बैग में इनकी एम्परर डिस्पोजल टीम के ओरिजिनल प्लान थे कि वो एम्परर को डिस्पोज नहीं करने वाले हैं। तब यांगसुन बैग और लेटर छीन लेती है। तब जुनते कहता है कि मुझे शक है इसमें कुछ और है, तो दिखाओ मुझे। तब यांगसुन कहती है कि ये मेरा पर्सनल लेटर है, तुम चाहती हो तो मैं पढ़ के सुनाती हूँ। और उसके बाद वो लेटर में कहती है कि ये लेटर मैंने कीते को लिखा है और मैं उससे अपने सारे रिश्ते खत्म कर रही हूँ, चाहती हूँ कि मेरी जिंदगी से वो हमेशा के लिए दूर चला जाए। कीते तो यांगसुन की बातें सुन के हैरान था, जबकि उस लेटर में ऐसा कुछ भी नहीं लिखा था। खैर जुनते को तो विश्वास हो जाता है और यांगसुन उस लेटर को वहीं पे फाड़ देती है। मगर ये पुराने चीफ मैनेजर समझ गए थे कि यांगसुन भी उन्हीं की तरफ है। वो उसे सब कुछ बता देते हैं कि कैसे कीते यहाँ पे आया है और अब उसे अकल आ गई है, दोबारा से एम्परर को बनाना चाहता है। ये कैमरा और बैग भी उसी का ही है। यांगसुन ये जान करके सरप्राइज होती है और चीफ मैनेजर उससे कहते हैं मुझे लगता है कि तुम उसके करीब हो, लेकिन फिर भी उसने तुम्हें नहीं बताया है, तो तुम उसके सामने कुछ भी ना जानने की एक्टिंग करना। यांगसुन उनकी बात समझ गई थी। खैर ये चीफ मैनेजर तो यांगसुन को ये भी बताते हैं कि उस रात बारिश में वो घुटनों के बल उनके आने का इंतजार कर रहा था। अब यांगसुन को पता चलता है कि उस रात कीते उससे मिलने के लिए क्यों नहीं आ पाया था। तो वहीं जुनते को तो अभी भी कीते के ऊपर शक था। वो कीते से हेड ऑफिस वापस आने के लिए कहता है। तो वहीं आगे कीते वो चीफ मैनेजर के पास जाकर के उनसे माफी मांगता है और फिर पूछता है कि यांगसुन कहाँ पे है। वो कहते हैं वो लड़की तो यहाँ से ही जा चुकी है। कीते भी तुरंत निकलता है यांगसुन के पास जाने के लिए। यांगसुन ने भी बस को रोक करके रखा था और कीते के आते ही वो ऐसे एक्टिंग करती है जैसे ये बस अभी आई है और वो यहाँ से जा रही है। कीते भी बस में चढ़ जाता है और यांगसुन उससे कहती है कि दूर रहो मिस्टर। तब कीते उससे कहता है क्या तुम कल रात के लिए गुस्सा हो क्योंकि मैं वहाँ पे नहीं आ पाया?
यांगसुन कहती है, भला मैं क्यों गुस्सा होने लगी? कीते पूछता है, क्या मेरे आने का तुमने बहुत इंतजार किया था? यांगसुन कहती है, मेरा दिमाग खराब थोड़ी ना है। कीते पूछता है, तो क्या वो लेटर तुमने मेरे लिए लिखा था कि अब तुम्हें मुझसे कोई भी मतलब नहीं है और तुम मेरी बिल्कुल परवाह नहीं करोगी? यांगसुन हाँ बोलती है। अब कीते भी यांगसुन के साथ साथ हेड ऑफिस पहुंच गया था। यांगसुन कहती है, मेरा पीछा क्यों कर रहे हो? कीते कहता है, मैं अपने काम से आया हूँ। वो योंगचैन के पास चला जाता है। फिर यांगसुन दूर से ही देख के उसे कहती है, अब ये दोबारा से बुरे बनने की एक्टिंग स्टार्ट करेगा। और होता भी यही है। कीते चीफ जो की टीम के साथ झगड़ रहा था और ऊपर से जुनते ये सब कुछ देख लेता है। खैर आगे कीते वो जुनते के ऑफिस में जाता है और जुनते उससे कहता है कि तू वापस से हेड ऑफिस आ जा ताकि मेरी सारी चिंता खत्म हो जाए। कीते कहता है कि उसे फैक्ट्री में ही रहना है, मगर जुनते अब उसे ऑर्डर देता है वापस से हेड ऑफिस आने के, और कीते मान भी जाता है। तो दूसरी तरफ यांगसुन वो पूरी टीम के साथ लंच पे गई हुई थी। अब कीते का उसे फोन आता है कि यांगसुन मुझसे मिलने के लिए पार्क में आओ। तब यांगसुन कहती है, क्या मैंने तुमसे कहा नहीं कि मेरे और तुम्हारे बीच में सब कुछ खत्म हो चुका है और मैं तुमसे मिलने के लिए नहीं आने वाली हूँ। मगर कीते तो फोन कट कर देता है और वो पार्क में यांगसुन का इंतजार कर रहा था। इधर यांगसुन इन लोगों के साथ थी तो, लेकिन उसका दिमाग वहीं लगा हुआ था कि कीते क्या उसका इंतजार कर रहा होगा, और कीते सुबह से रात तक उसका इंतजार करता है। अब यांगसुन भी खुद को वहां जाने से नहीं रोक पाती है। वो दूर से ही देखती है कि कीते अभी भी वहीं बैठा हुआ है। वो उसे फोन करके कहती है, मिस्टर क्या तुम अभी भी मेरा इंतजार कर रहे हो? कीते कहता है कि हाँ, मैंने कहा था कि जब तक तुम नहीं आओगी तब तक मैं नहीं जाने वाला हूँ, तो अब जल्दी से यहाँ आ जाओ। यांगसुन कहती है, मैं तो तुम्हारे पीछे ही हूँ। कीते कहता है, मुझसे मजाक मत करो। यांगसुन कहती है, अगर विश्वास नहीं है तो मैं जा रही हूँ। भी कीते पीछे मुड़ के देखता है और यांगसुन के पीछे भागता है उसे रोकने के लिए। खैर इसी के साथ ये वाले पार्ट की एक्सप्लेनेशन तो यहीं पे कंप्लीट होती है। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thanks for watching, मिलते हैं बहुत जल्द।